Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को इंटरमीडिएट की बुक से biology के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर को बताऊंगा जो विभिन्न कंपटीशन में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, शब्द स्पेसीज का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? अरस्तु, जॉन रे, थियोफ्रेस्टस, लीनियस। आंसर सही होगा बी, जॉन रे ने शब्द स्पेसीज का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। आपको इन सभी ऑप्शन के बारे में थोड़ी थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं, कभी पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हैं अरस्तु। अरस्तु ने सबसे पहले ज्ञात जंतुओं को दो भागों में बांटा था। पहले वे जंतु जिनमें लाल रुधिर नहीं होता था, जैसे स्पंज था, मोलस्का, आर्थ्रोपोडा आदि, तथा दूसरे भाग में वे जंतु जिनमें लाल रुधिर था, अर्थात समस्त कशेरुकी जंतु, चाहे वो बच्चे देने वाले हों चाहे अंडे देने वाले हों। और जॉन रे के बारे में बता दें थोड़ी सी जानकारी आपको। अरस्तु के लगभग 200 साल बाद सत्रहवीं सदी में जॉन रे ने पहले पहल जीव जाति की परिभाषा देकर विभिन्न जातियों का तथा कुछ प्राकृतिक संरचनात्मक संबंधों के आधार पर उनका वर्गीकरण किया था। और तीसरे हैं थियोफ्रेस्टस। तो थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का पिता कहा जाता है। तथा चौथे हैं लीनियस। तो कैरोलस लीनियस के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको दे देते हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक सिस्टेमा नेचुरी में बयालीस सौ छत्तीस ज्ञात जातियों का वर्गीकरण किया है और जीव जातियों के नामकरण हेतु द्विनाम पद्धति भी बनाई है, यानी द्विनाम पद्धति के जनक भी कैरोलस लीनियस ही हैं। और साथ ही साथ आधुनिक वर्गीकरण के पिता या कहा जाए तो फादर ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमी भी इन्हीं को कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये प्रश्न पूरा हुआ। अगला प्रश्न है, एक पुस्तक में किसी जीवधारी का वैज्ञानिक नाम एस्परजिलस फ्लेवस लिन लिखा है, तो ऑप्शन इसमें से कौन सा सही होगा? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, चार में से तीसरा वाला सही होगा। लिन नामक वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम उस जीवधारी को वर्तमान नाम दिया था, इसीलिए यहाँ पर लिन लिखा हुआ है।
तो वैज्ञानिक लोग क्या करते थे कि अपने ही नाम पर किसी जीवधारी का नाम या उस जीवधारी के नाम के आगे या पीछे अपना नाम जोड़ दिया करते थे। तो उसी से रिलेटेड ये प्रश्न था।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त पदानुक्रम कौन सा है? तो ऑप्शन सही होगा इसमें सी, गण, कुल, वंश, जाति, यानी यह क्रम सबसे सही क्रम है। अगला प्रश्न है, पौधों के नाम लैटिन भाषा में होते हैं क्योंकि? ऑप्शन सही होगा इसमें डी, लैटिन नामकरण पद्धति का विकास करने वाले वैज्ञानिकों की भाषा थी, इसीलिए पौधों के नाम लैटिन भाषा में होते हैं। अगला प्रश्न है, जीवधारियों को वैज्ञानिक नाम दिए गए क्योंकि?
क्यों दिए गए जीवधारियों को वैज्ञानिक नाम, ये आपको बताना है। यानी जीवधारियों को वैज्ञानिक नाम दिए गए क्योंकि इसमें आंसर सही होगा सी वाला, बिना किसी संशय के वैज्ञानिकों में विचार विनिमय हो सके, इसलिए जीवधारियों को वैज्ञानिक नाम दिए गए। अगला प्रश्न है, द्विनाम नामकरण पद्धति का सुझाव किसने दिया था? तो आंसर इसमें सही होगा कार्ल लीनियस ने द्विनाम पद्धति का सुझाव दिया था, यानी द्विनाम पद्धति के जनक कैरोलस लीनियस हैं। अगला प्रश्न है, द्विपद नाम नामकरण पद्धति पौधों के लिए किसने दी है? तो इसमें भी आंसर वही सही होगा, लीनियस ने दी थी। अगला प्रश्न है, द्विनामकरण पद्धति में किसी पौधे के पूर्ण नाम में कितने पद होते हैं? तीन, दो, पांच, एक। आंसर सही होगा इसमें बी, दो पद होते हैं। अगला प्रश्न है, पादप नामकरण का अर्थ है। पादप नामकरण का अर्थ क्या है? आंसर सही होगा बी, अंतरराष्ट्रीय नियमों के अंतर्गत पौधों का सही नामकरण करना। अगला प्रश्न है, पौधों के वनस्पति नामकरण में आंसर सही होगा इसमें डी, प्रजाति एवं जाति नाम दोनों तिरछे अक्षरों में मुद्रित रहते हैं। अर्थात जो वनस्पति नामकरण होता है, जो बॉटनिकल नेम होता है, उसमें पौधों के जातीय नाम दोनों तिरछे अक्षरों में मुद्रित होते हैं। अगला प्रश्न है, एक प्रभाग का निर्माण निम्न के संयोजन से होता है, वर्ग, कुल, गण, जाति। तो एक प्रभाग का निर्माण वर्ग के संयोजन से होता है, ऑप्शन से होगा ए वाला। अगला प्रश्न है, द्विपद नाम पद्धति में जीवधारियों के नाम में दो पद किन समूहों के लिए होते हैं? तो दो पद वंश एवं जाति समूहों के लिए होते हैं, अर्थात आंसर सही होगा इसमें डी वाला। अगला प्रश्न है, द्विपद नाम पद्धति के अनुसार प्रत्येक जीव का केवल एक वैज्ञानिक नाम होता है जिसका पहला अक्षर वंश तथा दूसरा अक्षर जाति होता है। अर्थात जो जीव वैज्ञानिक नाम होते हैं, जो जूलॉजिकल नेम होते हैं, उसमें पहला अक्षर जो होता है वो वंश होता है या जीनस होता है तथा दूसरा अक्षर स्पेसीज होती है या जाति होती है। अगला प्रश्न है, सिस्टेमा नेचुरी नामक पुस्तक के रचयिता हैं। सिस्टेमा नेचुरी नामक पुस्तक के रचयिता भी मैंने पहले प्रश्न में आपको बताया था, लीनियस हैं, अर्थात कैरोलस लीनियस हैं। अगला प्रश्न है, जाति वृत्तीय वर्गीकरण किस पर आधारित होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, जाति वृत्तीय वर्गीकरण किस पर आधारित होता है? आंसर सही होगा बी, समान विकासीय वंशजता पर आधारित होता है। अगला प्रश्न है, कुछ दृश्य संरचनात्मक लक्षणों पर आधारित वर्गीकरण कहलाता है। यानी कुछ दृश्य संरचनात्मक लक्षणों पर आधारित वर्गीकरण क्या कहलाता है? तो आंसर सही होगा ए, आर्टिफिशियल या कृत्रिम कहलाता है। अगला प्रश्न है, वर्गक या टैक्सान क्या है? तो वर्गक या टैक्सान वर्गीकरण की एक श्रेणी है अथवा इकाई के जीव समूह का नाम होता है टैक्सान। अगला प्रश्न है, जाति शब्द किसने दिया था? ये अभी हमने दूसरे प्रश्न में या तीसरे प्रश्न में आपको बताया था, जाति शब्द जान रे ने दिया था। आंसर से होगा इसमें सी वाला। अगला प्रश्न है, किसी जंतु जाति के निम्नलिखित लक्षण होते हैं। जंतु जाति के लक्षण उपरोक्त तो सभी होते हैं तथा जाति के सदस्यों के अधिकांश आनुवांशिक लक्षण समान होते हैं। जाति के सदस्य प्राकृतिक दशाओं में परस्पर लैंगिक प्रजनन करते हैं। और तीसरा है, प्रजनन द्वारा सदस्य अपने जैसी जनन क्षम संतानें उत्पन्न करते हैं। तो इस प्रकार से ये तीनों ऑप्शन सही होंगे, अर्थात उपरोक्त तो सभी सही होंगे। अगला प्रश्न है, कृत्रिम दशाओं में प्रसंस्करण के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं। टिकलाइन, जेब्राइड, खच्चर, ये सभी। तो कृत्रिम दशाओं में प्रसंस्करण के फलस्वरूप ये सभी उत्पन्न होते हैं, अर्थात टिगलाइन, जेब्राइड और खच्चर ये सभी उत्पन्न होंगे। चलिए अब हम आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी टैक्सोनॉमी के बारे में दे देते हैं, या वर्ग की तथा द्विपद नाम के बारे में, यानी द्विपद नाम नामकरण जो पद्धति थी उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी जल्दी से बता देते हैं। तो वर्गिकी या टैक्सोनॉमी पहले देख लेते हैं। संरचनात्मक, क्रियात्मक तथा जैव रासायनिक समानताओं एवं असमानताओं के आधार पर जीव जातियों को छोटे बड़े समूहों में बांटना वर्गीकरण कहलाता है। अर्थात उनकी संरचना को देखकर, उनकी कार्यों को देख करके तथा उनकी जैव रासायनिक क्रियाओं और उनकी समानता क्या-क्या है, असमानताएं क्या-क्या हैं, यानी प्रत्येक जीव जो संसार भर में इतने सारे जीव हैं उनमें समानताओं को देखकर, असमानताओं को देखकर, उनके कार्यों को देखकर, उनकी संरचना कैसी है आदि के आधार पर जीव जातियों को छोटे बड़े समूहों में अलग-अलग बांटा गया। उन्हीं समूहों को वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन कहा गया। तो इसके अध्ययन की शाखा को ही वर्गीकी या टैक्सोनॉमी कहते हैं। यानी जो वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है इसके अध्ययन की शाखा को ही वर्गीकी या टैक्सोनॉमी कहा जाता है। टैक्सीज का अर्थ होता है ऑर्डर, जबकि नॉमी का अर्थ होता है डिस्ट्रीब्यूशन, अर्थात अलग-अलग भागों में अलग-अलग समूहों में बांटना इसका अर्थ होता है। तो ये तो हुआ टैक्सोनॉमी या वर्गिकी के बारे में। अब थोड़ी सी जानकारी आपको वैज्ञानिक नाम या द्विपद नाम या द्विनाम नामकरण पद्धति के बारे में दे देते हैं। तो लीनियस ने अपनी पुस्तक, जो इनकी पुस्तक का नाम था सिस्टेमा नेचुरी, के दसवें संस्करण में सन सत्रह सौ अट्ठावन में जीव जातियों का नामकरण एक नई विधि से किया, जिसे द्विपद नाम पद्धति कहा गया। जैसे कुछ लोगों में बेटों के नाम के साथ पिता का नाम जोड़ने की प्रथा होती है, ये एग्जाम्पल के रूप में आपको बता रहे हैं। वैसे ही लीनियस ने प्रत्येक जाति को दोहरा नाम दिया था। ऐसे नाम में जो दूसरा पद जाति का तथा पहला पद श्रेणी व वंश का था, था जीनियस का था।
तो जिसमें उन्होंने इस जाति से मिलती जुलती सभी जातियों का सम्मिलित किया था, यानी ऐसे जातियों को सम्मिलित किया जिसमें उस जाति से सभी मिलते जुलते थे। उदाहरण के रूप में आपको जैसे हम बता दें कि गौरैया को उन्होंने क्या कहा, पैसर डोमेस्टिकस, मनुष्य को होमोसेपियंस कहा। तो इस तरह से वंश और जाति को मिलाकर के द्विपद नाम पद्धति उन्होंने दी। इस प्रकार से नामकरण की इस प्रणाली को ही द्विपद नाम या द्विनामकरण पद्धति कहा जाता है, या बायोनॉमिकल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर कहते हैं। आधुनिक वैज्ञानिक इसी विधि का उपयोग करते हैं। जीव जातियों के इसके अनुसार निर्धारित नाम देसी नामों के विपरीत होते हैं, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अंतरराष्ट्रीय वैज्ञानिक नाम होते हैं जिन्हें द्विनाम पद्धति या वैज्ञानिक नाम या जूलॉजिकल नेम कहा जाता है। तो आशा है मेरे द्वारा बताए गए सभी प्रश्न आपको अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।